अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज है सत्ताईस की रात और ईशा की नमाज़ पढ़ने के बाद ना हम कुरान शरीफ पढ़ने बैठ गए थे थोड़ा सा बहन और मैं ना, हम लोग चलो थोड़ा सा थोड़ा सा कुरान शरीफ की तिलावत कर लेते हैं। फिर काम भी घर में था, फैला हुआ था तो मैं सोची चलो पहले तिलावत कर लेते सत्ताईस की रात इतनी मतलब अहम रात है, ये हज़ार रातों से अफजल रात है और इसमें ज़्यादा ज़्यादा करना चाहिए इंसान को, लेकिन हम गुनाहगार बनते हैं, हम कहाँ कर पाते इस रात की अहमियत भी समझ ये एक रात shab-e-kadr जो है इतना अहम रात है, इतना अफजल रात है, इसकी अहमियत हमें पता नहीं है। हम बस सो जाते हैं या अपने काम धाम में इतना ज़्यादा बिजी रहते हैं, हम चाह के भी हम इतना अच्छे से नहीं कर पाते। अल्लाह हम सबको हिदायत दे। बहुत दिल करता है इतना, मैं तो काम का भी टेंशन रहता है ना, इबादत में भी दिमाग में रहता है काम करना है ना, मतलब अफसोस आता है कि हम चाह के वैसा उस कदर अपना रमज़ान चल गया, अब अलविदा, मतलब लास्ट हो गया, सत्ताईसवीं रात है आज और हम लोग क्या करें पूरे रमज़ान कुछ भी नहीं कर पाए। ऐसा लगा कि ऐसे आया और चल गया, इतनी जल्दी रमज़ान, ये इस रमज़ान, इस साल का रमज़ान इतनी जल्दी गुजरा है ना कि पता ही नहीं चला। मतलब वक्त से ना बरकत ख़त्म हो गई। इंसान सबके लिए वक्त है, सिर्फ अल्लाह के लिए वक्त नहीं है। इंसान नमाज़ नहीं पढ़ता, अजान सुन के भी इग्नोर कर देता है, दुनिया का हर काम कर रहा है, बड़े से बड़ा काम करना आसान है, लेकिन ना नमाज़ पढ़ना, इबादत करना, अल्लाह से बातें करना, दुआ मांगना इंसान के लिए इतना मुश्किल हो गया है, तो इतना मतलब ख़राब लगता है। तो फिर घर का सब काम वाम निपटाई, थोड़ा साफ़ सफाई कर दी, बहुत गंदे दिख रहे थे बच्चे हैं तो बहुत गंदे कर देते। फिर तहज्जुद की नमाज़ में पढ़ने बैठ गई थी। मैं तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने के बाद ना सहरी बनाऊँगी, पहले नमाज़ पढ़ लेती हूँ और बस थोड़ा सा जिक्र उक्र लगा दिए थे, सुन रहे थे और काम भी हो रहा था, बच्चों को बोल के साफ़ सफाई भी करा ली थी मैं घर का कि चलो दिन में टाइम नहीं मिलता रात में ही कर देते हैं। तो गुनगुन और जोया हेल्प कर रही थी मेरी, तो साफ़ सफाई भी हो गई थी। और फिर नमाज़ अदा करके मैं ना सहरी बनाने के लिए आ गई। बहन फिर गई नमाज़ पढ़ने, मैं तुम जब तक कर लो और मैं ना सहरी बनाने आ जाती हूँ। तो मैं सहरी बनाई, सहरी में ना था कोफ्ता, आलू था, सब्जी सालन, तो फिर ज़्यादा कुछ बनाना नहीं पड़ा मुझे, बस पराठा बनाई और चाय बनाई। तो सबको ही थे, सबको बच्चों लोग को भी उठा दी थी मैं, सत्ताईसवीं रात है तो बच्चों लोग को सुला दी थी, बहुत मुश्किल सोने के लिए नहीं करते उन लोग। तो बस सुलाई सहरी करने के बाद फजर की नमाज़ सबके साथ में पढ़ें। अमन, जोया, गुनगुन, बहन सब थे। अबान और उमैमा सो रहे थे, उन लोगों को नहीं उठाई, उन दोनों छोटे हैं ना तो उन दोनों को थोड़ा सा हम लोग ना डिस्टर्ब नहीं करते हैं ज़्यादा। बाकी अमन जो है तो मेरे साथ ही रहते हैं। और बस नमाज़ के बाद मैं सो गई थी। सोने के बाद मैं बहुत जल्दी उठ गई, ग्यारह बजे आँख खुली, मुझे तैयारी करनी थी, काम था घर में ना, तो मैं ना सोई नहीं, काम रहता ना दिमाग में तो फिर नींद भी नहीं आती है। तो यहाँ पर ही ना मैं खिचड़े की तैयारी कर रही हूँ, खिचड़ा जिसको हलीम भी बोलते हैं, और यहाँ छत्तीसगढ़ में ना खिचड़ा बोलते हैं हम लोग के यहाँ, और ऐसे हर जगह हलीम बोला जाता है उसे।
तो मेरे मन में था, तो सोची थी मैं कि मैं ना बना करके ना बांटूँगी। यहाँ पर गेहूँ मैं ना भिगा दी थी, भिगा के छोड़ के गेहूँ एक तरफ लगा दी थी सीटी बॉयल होने के लिए, और एक तरफ पूरे जितने दाल होते हैं ना सब मिक्स करके बनते हैं। ये ना बहुत लगता था, जब हलीम मुझे बनाने नहीं आता था ना, सुनती थी खिचड़ा बनता है, इतना टफ बनता है, बहुत मुश्किल है, इसको बना नहीं सकते, बहुत टाइम लगता है। तो मुझे लगता था मैं कभी बना नहीं पाऊँगी। जब मैं जब मैं बनाई ना तो बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा बनाई थी। बहुत इजी, इतना टफ नहीं है। मसाला भूनना है बस, रेडी करना है आपको, सब दाल को मिक्स करके एक साथ गला, बहुत ही इजी है। मैं तो इतना कोई भी चीज़ को इतना इजी तरीके से बना लेती हूँ ना कि बहुत ही इजी हो जाता है मेरे लिए। तो बस वहाँ पर मसाला रेडी करी, खूब सारा प्याज डाल करके सारे मसाले को मैं अच्छे से भून रही थी। लहसुन का पेस्ट, जितना मसाला गरम मसाला है, अभी लास्ट में मैं गरम मसाला डाली हूँ, पिसा हुआ घर का गरम मसाला है, इसको डाल दी। और गेहूँ गल गया था, गेहूँ को थोड़ा टाइम लगता है गलने में, इसलिए पानी में फुला देना चाहिए। तो गेहूँ को पानी में फुला दी थी मैं रात से ही, और मुझे था कि जल्दी में बनाऊँगी क्योंकि इसमें ना काफ़ी टाइम लग ही जाता है, और थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में मैं बना रही थी कि मुझे बांटना था, मुझे ना अड़ोस पड़ोस में बांटना था। अब लास्ट हो गया, सत्ताईस रोज़ा है, तो मैं सोची क्यों ना आज मैं बांट दूँ। और यहाँ पर मैं हलवा भी बनाई थी, थोड़ा एक मीठा भी रहता तो अच्छा लगता है, तो मैं सूजी का हलवा भी बना दी थी। और फिर थोड़ा सा गोश्त रखा हुआ था तो मैं उसको भी मतलब गोश्त को ही ना डाल देती हूँ तो अच्छा लगता है। खिचड़ा ना सादा अच्छा नहीं लगता, जब तक थोड़ा सा मतलब चिकन या मटन का टेस्ट नहीं आता है ना तब तक उतना अच्छा नहीं लगता। सादा खिचड़ा भी लोग बनाते हैं, पर मैं सोची नहीं थोड़ा सा मैं डाल दी, थोड़ा सा कीमा भी था तो कीमा को भी डाल दी, कीमा भी डाल के बनता है तो कीमा में अच्छा छोटा छोटा ना टेस्ट आ जाता है। तो बस यहाँ पे निकाल रही थी देने के लिए, बांटने के लिए। एक्चुअल में ना मुझे ना बाजी के यहाँ भेजाना था, और मेरी ननद की बेटी जो है बाजी की जैनब, उनके यहाँ ही भेजाना था मुझे। तो टाइटल देख के आपको समझ में आ गया किसकी ईदी जा रही है, तो ये ईदी की तैयारी हो रही है। मतलब मेरी बे ननद की बेटी है ना, उनके यहाँ ईदी में भेजा रही हूँ। उनकी बेटी हुई है, एक साल नहीं हुआ उसका, फर्स्ट पहला साल है ये, पहली ईदी है। तो मुझे लगा कि मुझे ना भेजना चाहिए उसके लिए, बच्ची के लिए ईदी, छोटी सी बच्ची है और अभी एक साल की भी नहीं हुई है। तो मुझे बहुत मन किया, मैं बोली चलो परेशानियाँ दिक्कतें तो हो रहेगी ज़िंदगी में, इसका मतलब ये नहीं है, ये छोटी छोटी खुशी हैं और किसी को देने से ना बहुत अच्छा लगता है। मुझे तो खैर बहुत अच्छा लगता है, मुझे लगता ना जो दे के खुशी मिलती है ना वो ले के नहीं मिलती है। तो इंसान को हमेशा देने वाला बनना चाहिए। तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर पाई, मैं बहुत सोची थी, मैं पिछले ब्लॉग में बताई थी ना, मैं इसलिए मार्केट गई थी इनकी शॉपिंग करने के लिए, पूरा सामान लेकर के आई। तो मुझे बहुत मन था, मैं बच्ची को दे नहीं पाई, मैं अपनी भांजी को भी देने वाली थी, सोची थी, बट मेरा इतना थोड़ा बजट नहीं था कि मैं, दिक्कत तो है, लेकिन फिर मैं बोली दिक्कतें रहेंगी ज़िंदगी भर और यही ज़िंदगी है, तो मैं क्यों ना बच्ची के लिए कर दूँ, कम से कम एटलीस्ट उसके लिए करूँगी ना, मुझे बहुत अच्छा लगा। जब हम लोग सजा रहे थे ना इतने प्यार से, इतनी मतलब मोहब्बत से सजा रहे थे ना उसका मतलब ये जो टोकनी eidi का बहुत अच्छा लगा था। मैं, गुनगुन, मेरी बहन भी थी, दोनों मिलकर इतना हेल्प कर रहे थे, इतना अच्छा लगा सीरा की eidi, तो मुझे बहुत खुशी हुई। और ये सब छोटी छोटी खुशी ना इंसान को इंजॉय करना चाहिए, अच्छा लगता है अपनों को कुछ दे करके। देने से किसी का कुछ नहीं घटता और ना किसी को हो जाएगा, सबके पास रहता है। ऐसा नहीं है कि उनके पास नहीं है, किसी को हम देंगे तो उनके पास नहीं है। एक मोहब्बत होता है और रिश्तेदार का भी हक होता है, जो आपके आपस में जो करीबी है, जो ख़ास है, उनका भी हक होता है। तो इंसान को ना सबका हक अदा करना चाहिए। ऐसा नहीं अपने लिए तो सभी करते हैं, हज़ारों लाखों खर्चा कर लेते हैं, लेकिन दूसरे को जो जो देख खुशी मिलती है मैं बता नहीं सकती। यहाँ पर फ्रूट्स भी मंगा मंगा ली थी और एक टोकरी ना फ्रूट्स का भी सजा दी कि अच्छा लगेगा, फ्रूट्स भी डाल के देंगे तो। खिचड़ा, हलवा बाजी को भी भेजाई, उनको भी भेजाई। तो गुनगुन और जो ये दोनों बहन जा रहे हैं अपने भाई के साथ, बहुत मुश्किल से साथ आया है बोलने पे और बहुत कंझा रहा था, बहुत गुस्सा कर रहा था। <laughs> तो उन लोग को दोनों बहन को लेके गया। मैं तो जा नहीं सकती थी, बोली चलो तुम लोग जाओ, आ जाओ मिल के। तो फिर यहाँ पे इन्हें जल्दी से बन गया था, तो मैं सोची क्यों ना मैं जल्दी बांट भी दूँ। अड़ोस पड़ोस में जो भी रिश्ते मतलब है आपस में, यहाँ पे आसपास जो घर है मेरे जितने भी जो करीबी हैं, तो सबके यहाँ मैं रोज़ तो नहीं बांट सकती हूँ, मैं रोज़ नहीं देती हूँ कुछ भी बांट के, रोज़ ना मुझे नहीं हो पाता है, मुश्किल है। तो मैं कैसे लगता है बीच में कभी कभी दो चार मरतबा ही दे दो तो भी ठीक लगता है, रोज़ रोज़ देने से अच्छा है ना। तो इसीलिए मैं फिर ये निकाल रही थी कि चलो बच्चे लोग भी हेल्प करते थे, अमन जो है थे तो मम्मी चलो बांटते बहुत अच्छा लगेगा। आंटी भी आ गई थी मेरी, कभी कभी आ जाते हैं वो, तो भी आ गए थे, वो भी मेरा हेल्प करने लगे साथ में। तो हलवा बनाई यहाँ पे, मीठा कुछ मैं बोली चलो नमकीन के साथ एक मीठा भी रहेगा तो अच्छा लगेगा। और अब लास्ट रमज़ान है, सत्ताईस है, तो आज ही मैं बांट देती हूँ। बस यहाँ पे अफ्तारी कुछ फ्रूट्स था और हलीम खिचड़ा जिसको बोलते हैं वो, बस हम लोग निकाल के अफ्तारी बैठने बैठे सब कोई। जोया की यहाँ हालत बहुत ख़राब है, जोया बहुत थक गई। अब लास्ट लास्ट रोज़ा ना ऐसा लग भी रहा है, अभी धूप थोड़ा तेज़ हो गई थी ना एक दो दो से, तो ज़्यादा ही रोज़ा लग रहा था। मुझे भी पता नहीं क्यों अजीब सा लग रहा था, ना भूख लग रही ना प्यास लग रही, फिर भी ना बॉडी एकदम ये हो गया था। यहाँ आंटी भी आए हैं, मैं बताई ना आंटी भी आए हैं, तो आंटी को मैं रोक ली थी, जा रहे थे आंटी, तो नहीं आंटी रुक जाओ आप भी, रोज़ा खुलना साथ में रहना। तो आंटी आए रुके हैं, बस हम लोग यहाँ पर ही बहुत जल्दी आज सब काम निपट गए। जल्दी अगर उठ जाओ ना तो बहुत जल्दी अच्छे से सब काम हो जाता है, और अगर लेट होता है ना तो बहुत अफरा तफरी अफ्तार के टाइम ना बहुत भी हम लोग बहुत सुकून से बैठे थे, बहुत अच्छा लग रहा था कि इत्मीनान से बैठ के अब लास्ट है हम मतलब असरा, तो हम लोग ना अच्छे से दस पंद्रह मिनट पहले खूब दुआ मांग लेते हैं अल्लाह पाक से, और अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लेनी चाहिए, पूरे मुसलमान पूरी उम्मत के लिए दुआ करनी चाहिए। तो बस हम लोग यहाँ पर ही बैठ के दुआ करें हाँ, और अफ्तारी करें। उसके बाद फिर चाय चाय में चाय पीना है। अफ्तारी के बाद चाय मुझे बहुत मतलब मैं थक गई थी एक्चुअली, मैं बहुत जल्दी उठ के, नींद भी मेरी पूरी नहीं हुई थी ना, मैं एक जल्दी उठ गई थी, तीन चार घंटा सोई थी, उसके बाद उठ गई। और उसके बाद जो कंटिन्यू काम कर रही थी ना तो मुझे बहुत ज़्यादा मतलब एकदम थकान हो गई थी। अभी बहन चल गई थी मार्केट, उनको जाना था अपने हस्बैंड के साथ, और मैं ना यहाँ पे चाय बनाई, चाय लेकर के आंटी के साथ में चल चाय पीते हैं। मुझे भी काम था एक्चुअल में, मैं वही बात करती, बच्चों का बहुत शोर हो रहा था ना, इसलिए मैं वॉइस ओवर डाली हूँ। बहुत गजा गजा होता है बच्चों का तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा। तो आंटी को मैं बोल रही थी, आंटी चलेंगे थोड़ा सा मार्केट, चाय पी लेते हैं, उसके बाद ना हम लोग मार्केट चलते हैं। और थोड़ा सा मुझे ना मेरा ना हॉल का ना घड़ी जो है वॉच वो ना ख़राब हो गया, बंद हो गया है एक्चुअल में, बंद हो गया, सेल सही है उसका, लेकिन फिर भी पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। तो उसको मैं लेकर के आंटी के साथ जाने के लिए बोल रही थी, आंटी को चलेंगे, आंटी चाय पी लेते हैं फिर चलते हैं। तो ये मेरा आज का ब्लॉग था। आई होप आप सबको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो जल्दी से लाइक शेयर कमेंट्स कर दें। और बस इसी तरह मुझे अच्छे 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 कमेंट्स करें, मुझे सपोर्ट करें। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।